नमस्कार बोल्ड सकाई में आपका स्वागत है। चैत्रमास के नवरात्र में सस्टी तिथी को हर साल चैती छट का तेवहार मनाया जाता है। भविश्य पुरान के अनुसार, कार्तिक मास की छट और चैत्रमास की छट का विशेश महत्व होता है। कार्तिक मास की छट दिपावली के तुरंत बाद पूर्व उत्तरपरदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों में धूम धाम से मनाई जाती है पुराणों में बताया गया है कि नवरात्र की सस्टितिती को सूर्य देव की पूजा विवस्वान के रूप में करनी चाहिए सूर्य देव ने देव माता अदिती के गर्म में जन्म लिया था और आगे चलकर विवस्वान और मार्तंड कहलाए इनहीं की संतान व्यवस्वन मनू भी हुए जिन से आगे चल कर स्रिस्टी का विकास हुआ शनी देव, यमराज, यमुना और कर्ण भी सूरे देव की ही संताने है चैत्र नवरात्र की स्रस्टी के दिन छट का मुख्य प्रसाद बनाय जाता है इसमें ठेगवा प्रमुख है, प्रसाद और फलो को नई टोकरी में सजाय जाता है फिर घर में टोकरी की पूजा करकर सभी व्रती सूरे को अर्ग देने के लिए तालाव, नदी और घाट बढ़ जाते है फिर वहां डूपते सूरे की पूजा होती है लेकिन छट पूजा का भगवान श्री राम से क्या कनेक्शन है, चलिया आपको बताते हैं छट से जुड़ी पौरानिक कथाएं भगवान राम ने किया था आरंब एक मानिता के अनुसार लंका पर विजय पाने के बाद, राम राजे की स्थापना के दिन कार्तिक शुकल पक्ष सस्टी को भगवान राम और माता सीता ने उपवास किया और सूरे देव की पूजा की सप्तमी को सूरे ओदे के वक्त फिर से अनुस्ठान कर सूरे देव से आश्रुवात प्राप्त किया था यही परंपरा अब तक चलिया रही है कर्ण ने भी सूरे देव की पूजा एक दूसरी मानेता के अनुसार छट पूजा की शुरुवात महभारत काल में हुई थी सबसे पहले सूरे पूत्र कर्ण ने सूरे देव की पूजा शुरू की कर्ण भगवान सूरे के परंभक थे वो प्रती दिन घंटों कमर तक पानी में खड़े होकर सूरे को अर्ग देते थे सूरे की कृपा से ही वो महान योधा बरे आज भी छट में अर्गदान की यही परंपरा प्रचलित है तो यह है छट पूजा में भगवान श्री राम का कनेक्शन उमीद करते हों आपको जानकारी पसंद आई होगी फिलाल हमारी इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक शेर और साथ ही हमारे चैनल बोल्ड सकाई को सब्सक्राइब करना ना भूले